UPSC बढ़ती परिक्षा 2022 UPSC प्री एक्जाम 2022 के रिजल्ट कब आएगा हम इस वीडियो में आपको बिल्कुल एक निश्चितिती बताने बाले हैं देखिए 2021 के एक्जाम की बात करें तो UPSC का प्री एक्जाम हुआ था 10 हक्टुम्बर को और रिजल्ट आयता 19 हक्टुम्बर को अटा 24 दिन लगे थे 2021 के प्री एक्जाम रिजल्ट को आने में 2022 की हम बात करें बिद्याड्यों तो 2022 में आपका UPSC प्री एक्जाम 5 जून को कंड़क्ट करा राये गया पूरी संभावनाय के 19 दिनों के बाद आता 24 जून को रिजल्ट आपका आ जाएगा यदि विद्धियारते 24 जून को नहीं आता है रिजल्ट आपका तो देखिए 24 जून से 30 जून के बीच में UPSC अपना रिजल्ट किसी भी दिन डिग्लियर कर देगा तो जुड़े रहिएगा अमारे साथ आगे की इनफोर्मेशन आपको प्राप्त हो इसके लिए अमारे चीन को सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद